चिड़िया की जादुई चक्की। चिड़िया के पास एक ऐसी जादुई चक्की थी जो ज़रूरत के समय चिड़िया को भोजन देती थी। चिड़िया को वो जादुई चक्की उसकी माँ ने दी थी।
तोते तोते चिड़िया के पास जाओ और चिड़िया से भोजन ले लो। चिड़िया सब पक्षियों को भोजन दे रही है।
मैं तो दो दिन से भूखा हूँ, मैं अभी चिड़िया के पास जाता हूँ। फिर तोता चिड़िया के पास जाता है। चिड़िया चिड़िया, अपनी जादुई चक्की से कहो कि मुझे भी भोजन दे दे, मैं बहुत भूखा हूँ। तोते भैया, मैं अभी आपको अपनी जादुई चक्की से भोजन ले देती हूँ, मगर आपको थोड़ी देर के लिए बाहर जाना पड़ेगा। तोता चिड़िया के घर से बाहर चला जाता है और चिड़िया अपनी जादुई चक्की से कहती है, चक्की चक्की घूम जा, चांद से परियां आएंगी, तोते का भोजन दे जाएंगी। चिड़िया के ऐसे कहते ही चक्की घूमती है और उससे पके हुए मीठे मीठे अमरूद निकलते हैं। चक्की चक्की बंद हो जा, चांद से परियां आएंगी और घर मेरे सो जाएंगी। तोते तोते भैया अंदर आ जाएं। तोता घर के अंदर आ जाता है। चिड़िया अमरूद, अमरूद तो मुझे बहुत पसंद है। तोता अपना भोजन लेकर वहाँ से चला जाता है। क्या छोटा क्या बड़ा, सब पक्षी चिड़िया से अपना मनपसंद भोजन लेने आते। चक्की चक्की घूम जा, चांद से परियां आएंगी, बुलबुल का भोजन दे जाएंगी। उड़ती उड़ती बात कौवों तक भी पहुंच जाती है। कौवे जो बहुत दुष्ट और लालची थे, किसी न किसी तरह चिड़िया की वो चक्की चुराने का प्रोग्राम बनाते हैं।
गोरी, कुछ ऐसा करो जिससे हम वो चिड़िया की चक्की ही चुरा लें।
बात चक्की चुराने की नहीं है, चिड़िया के पास एक जादुई मंत्र है। जब चिड़िया वो जादुई मंत्र पढ़ती है तभी वो जादुई चक्की भोजन देती है।
तो फिर तुम भेस बदलकर चिड़िया के पास जाओ और वो मंत्र सीखो और फिर बाद में मैं वो चक्की चुरा लाऊंगा।
कालूपति जी, बात तो तुम्हारी ठीक है, मैं ऐसा ही करती हूँ। फिर गोरी कौवी अपने सर पर सफेद बाल लगाकर बूढ़ी कौवी बनने का नाटक करती है और चिड़िया के पास जाती है। बेटी चिड़िया, मैं बहुत गरीब कौवी हूँ, मेरा कोई भी नहीं है, मुझे भोजन दे दो। माँ जी, आपको भोजन जरूर मिलेगा, मगर आपको घर से बाहर जाना होगा। बेटी, मैं बूढ़ी कौवी बहुत मुश्किल से उड़कर आई हूँ, मैं थक गई हूँ, मुझसे अब बाहर नहीं जाया जाता। तो ठीक है, आप यहाँ मेरे पास ही बैठ जाएं। और चिड़िया अपनी चक्की से कहती है, चक्की चक्की घूम जा, चांद से परियां आएंगी, बूढ़ी कौवी का भोजन दे जाएंगी। जब चिड़िया वो मंत्र पढ़ रही थी तो गोरी कौवी गौर से सुन रही थी। हम्म, तो मुझे मालूम हो ही गया कि चिड़िया अपनी चक्की से क्या कहती है।
गोरी कौवी अपना भोजन लेकर घर चली जाती है। अपने बाल उतारकर एक तरफ रखते हुए गोरी कौवी कालू से कहती है, कालू कालू जी, मैंने सीख लिया, मैंने सब सीख लिया है। अब तुम आज रात ही चिड़िया की वो चक्की चुरा लाओ, फिर देखना मैं एक ही रात में उस चक्की को घुमा घुमा कर पागल कर दूंगी।
तो समझो काम हो गया, मैं आज रात ही चिड़िया की चक्की चुरा लाऊंगा।
रात भी हो जाती है और कालू कौवा अपने घर से निकलता है। कालू कौवा सीधा चिड़िया के घर जाता है। चिड़िया बेचारी सो रही थी और कालू कौवा वो जादुई चक्की उठाकर वहां से भाग जाता है। कालू जी, तुम बहुत बहादुर हो, तुमने तो कमाल कर दिया।
मैं पक्का चोर हूँ, कोई कच्चा चोर नहीं हूँ। मैं तो ऐसी चोरी कई बार कर सकता हूँ।
अब तुम मेरा काम भी देखो। फिर गोरी कौवी चक्की से कहती है, चक्की चक्की घूम जा, चांद से चुड़ैलें आएंगी और गोरी का भोजन दे जाएंगी। गोरी कौवी मंत्र उल्टा पढ़ती है, वो परी की जगह चुड़ैल कहती है। उसी वक्त वो चक्की उल्टा चलने लगती है और उसमें से लाल रंग के जूते बाहर निकलते हैं, जो कौवे और कौवी की पिटाई शुरू करते हैं। कालू, कुछ उल्ट हो गया। कालू, शायद मैं मंत्र भूल गई हूँ, बचाओ मुझे, बचाओ। फिर वो जादुई जूते पीछे पीछे और कौवे आगे आगे। ऐसे कौवों की खूब पिटाई होती है और कौवों को चोरी की सजा मिलती है। कंजूस कालू पति जी, क्या फायदा ऐसे एसी का जो गर्मी के मौसम में भी ना चल सके।
पिछली बार पूरा एक लाख रुपए बिजली का बिल आया था। मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि दिन रात तुम्हें एसी चला कर दूं।
कालू कालू जी, एक उपाय है मेरे पास। हम ऐसा करते हैं, छोटी चिड़िया की बिजली की तारें हमारी छत से होकर गुजरती हैं, हम अपने एसी का कनेक्शन चिड़िया की तारों से कर देते हैं।
गोरी, ये तो बहुत कमाल का आइडिया है। ऐसे तो हम मुफ्त में एसी की ठंडी ठंडी हवा लेंगे और चिड़िया चिड़िया बेचारी रोएगी, हाँ, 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 मेरा बिल, मेरा बिजली का बिल, ऐसे ऐसे रोएगी चिड़िया।
गुड़िया बेटी, ना जाने ये बिजली वाले इतना बिल क्यों भेज देते हैं। पिछली बार एक पंखे का बिल पूरा पाँच हजार रुपये आया था। मम्मा, वो कालू अंकल भी तो हैं, वो दिन रात एसी चलाते हैं। बेटी, वो अमीर कौवे हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। चिड़िया अपना पंखा चलाकर सो जाती है। कालू कौवा और गोरी कौवी छत पर चढ़ जाते हैं।
गोरी, तुम ये लाइट पकड़ कर रखो।
गोरी लाइट पकड़ती है और कालू कौवा अपने एसी की बिजली की तारें चिड़िया की तारों से जोड़ देता है। हो गया कालू जी, क्या काम हो गया?
हाँ, अब हम आराम से एसी चलाएंगे और चिड़िया बैठकर रोएगी।
कौवे अपने घर में जाते हैं और एसी चलाकर सो जाते हैं। कौवे सारी रात एसी की ठंडी हवा में सोते हैं। फिर तो कौवे दिन को भी घर से बाहर ना निकलते। दिन हो या रात, कौवों का एसी तो पूरा महीना दिन रात चलता है। मिट्ठू कौवे के दरवाजे पर आता है, वो दस्तक देता है। मिट्ठू, क्या बात है, सारी नींद खराब कर दी।
गौरी, तुम्हारे घर से तो बहुत ठंडी हवा आ रही है।
काम की बात करो और जाओ यहाँ से, मोटी चोंच वाला तोता।
मैं ये तुम्हारा बिजली का बिल लेकर आया हूँ।
गौरी बिजली का बिल लेती है और जाकर कालू कौवे को दिखाती है। कितना है कालू जी?
<laughs> दो, दो हजार। सारा महीना एसी में बैठे और बिल आया केवल दो हजार।
फिर मिठू तोता चिड़िया के घर जाता है। चिड़िया और उसकी बेटी अपने घर के बाहर बैठी हुई थीं।
चिड़िया, गर्मी में क्यों बैठी हो? घर जाकर पंखा चला लो। तुम्हारे पड़ोसी कौवों के घर से तो एसी की ठंडी हवाएं आ रही हैं।
मिठू भैया, वो बहुत अमीर कौवे हैं, वो दे सकते हैं लाखों में बिल।
मगर बिल तो तुम्हारा भी लाखों में है।
मिठू चिड़िया को बिजली का बिल देकर चला जाता है और चिड़िया जैसे ही अपना बिजली का बिल देखती है वो तो चकरा जाती है। मम्मा, क्या हुआ, कितना है बिल? गुड़िया, गुड़िया बेटी, ये कैसे हो सकता है? बिजली का बिल तो एक लाख से भी ज्यादा है। इतना ज्यादा बिल? मम्मा, हम तो सारी रात एक पंखा चलाते हैं और दिन में ताज़ा हवा में बैठते हैं। मैं अभी जाकर कबूतर को बुलाकर लाती हूँ, वो देखेगा आकर। चिड़िया उड़ती है। गोरी कौवी चिड़िया से पूछती है, चिड़िया चिड़िया कहाँ जा रही हो? चिड़िया रुक जाती है। गोरी बहन, क्या बताऊं, मेरा बिजली का बिल एक लाख से भी ज्यादा आ गया है। मैं कबूतर को बुलाने जा रही हूँ, वो आकर बिजली का कनेक्शन देखेगा। चिड़िया जैसे ही जाती है, गोरी कौवे को बुलाती है। कालू, कालू जी, जल्दी जल्दी से चिड़िया की तारों से अपनी तारें उतार लो। चिड़िया का बिल एक लाख आया है और वो कबूतर को बुलाने गई है तारें दिखाने के लिए।
कहाँ है मेरा कटर?
कालू कौवा कटर लेकर छत पर चढ़ जाता है। कौवा इधर उधर देखकर बिजली की तारों से छेड़छाड़ करने लगता है। जल्दी जल्दी में कौवे का पंख एक नंगी तार से लग जाता है। धमाका होता है और कौवे का पंख पंख हवाओं में उड़ जाता है। कालू, मेरा कालू।
कालू तो दूर जाकर गिरता है।
ये क्या हुआ? मेरा कालू, मेरा कालू मुझे छोड़कर चला गया।
गौरी वहां बैठकर रोने लग जाती है। चिड़िया और कबूतर भी आ जाते हैं। कबूतर लटकती हुई तारें देखकर गौरी से कहता है,
जब किसी की बिजली से एसी चलाओगे तो ऐसा ही होगा।
गौरी, गया समय हाथ नहीं आता, तुम्हारे लालच ने कालू की जान ले ली।
मैंने, मैंने ही कहा था कालू को तुम्हारी तारों से बिजली चुराने का। मैं दोषी हूँ, मेरा पति मेरी वजह से मरा है।
गौरी रोती रहती है, मगर कालू अब कहाँ लौट कर आने वाला था।